अंतर्राष्ट्रीय समाचार। चीन के तारिम ऑयल फील्ड में एक दशमलव आठ खरब घन मीटर प्राकृतिक गैस का उत्पादन। चीन के शिनच्यांग उइगुर स्वायत्त प्रदेश में तारिम ऑयल फील्ड स्थित है, जो चीन का सबसे बड़ा अति गहन गैस क्षेत्र समूह है। इस साल से चौदह नए अल्ट्राडीप गैस कुएँ को उत्पादन में लगाया गया। तारिम ऑयल फील्ड में कुल मिलाकर एक खरब अस्सी अरब घन मीटर प्राकृतिक गैस का उत्पादन हुआ। सालाना उत्पादन क्षमता 20 अरब घन मीटर है। इससे चीन के पूर्वी क्षेत्र में पश्चिमी इलाके से प्राकृतिक गैस की सप्लाई सुनिश्चित हुई। हाल के वर्षों में तकनीकी नवाचार के जरिए प्राकृतिक गैस के उत्पादन में बड़ा इजाफा हुआ। उत्पादन क्षमता दर पचानवे प्रतिशत से अधिक कायम रही। दसेक सालों के प्रयास के बाद तारिम ऑयल फील्ड में प्राकृतिक गैस के भूवैज्ञानिक भंडार 16 खरब घन मीटर का पता लगाया गया है। नोबेल विजेता अर्थशास्त्री डेनियल काहनमैन का 90 वर्ष की आयु में निधन। इजरायली अमेरिकी संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक और अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार विजेता डैनियल काहनमैन का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इजरायल के राष्ट्रपति इसहाक हर्जोग ने बुधवार को एक बयान में कहा, हमने बेहद प्रतिभाशाली लोगों में से एक को खो दिया है। उन्होंने कहा कि काहनमैन के शोध ने मानवता के समझने के तरीके को बदल दिया है। हमें उन पर बहुत गर्व है। समाचार एजेंसी शिन्हुआ ने इजरायली राष्ट्रपति के हवाले से कहा, काहनमैन की मौत के बाद भी मानवता की भलाई के लिए किए गए उनके योगदान को भुलाया नहीं जा सकता है। गौरतलब है कि अनिश्चित परिस्थितियों में निर्णय लेने पर ध्यान केंद्रित करने के लिए काहनमैन को 2002 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। काहनमैन यरूशलेम के हिब्रू विश्वविद्यालय में Centre for the Study of Rationality के फेलो, विश्वविद्यालय के मनोविज्ञान विभाग के सदस्य और कई प्रमुख अमेरिकी विश्वविद्यालयों में प्रोफेसर और शोधकर्ता थे। बीएलए ने 30 से ज्यादा पाकिस्तानी सैनिकों को मारने का दावा किया, चीन को दी कड़ी चेतावनी। बलूच लिबरेशन आर्मी ने तुर्बत में स्थित देश के दूसरे सबसे बड़े नौसैनिक हवाई स्टेशन पीएनएस सिद्दीकी को निशाना बनाकर 30 से ज्यादा पाकिस्तानी सैनिकों को मारने का दावा किया और बलूचिस्तान में अपनी अवैध बस्तियों और परियोजनाओं पर चीन को चेतावनी दी।
संगठन ने एक बयान में कहा कि उसकी मजीद ब्रिगेड ने बलूच नरसंहार के खिलाफ जवाबी कार्रवाई और क्षेत्र को चीनी कब्जे और शोषण से बचाने के लिए ऑपरेशन जिरपहाजग के पांचवें चरण को सफलतापूर्वक पूरा किया। बीएलए के प्रवक्ता जियान बलूच ने कहा, ऑपरेशन जिरपहाजग के पांचवें चरण में बलूच लिबरेशन आर्मी की मजीद ब्रिगेड ने कल रात सोमवार 10 बजे सेना के कब्जे वाले नौसेना एयरबेस पीएनएस सिद्दीकी पर हमला किया। सुबह तक दुश्मन से उलझते रहे और 30 से अधिक दुश्मन सैनिकों को मारकर ऑपरेशन का मकसद पूरा किया। विदेश मंत्री जयशंकर की तीन देशों की दक्षिण पूर्व एशिया यात्रा संपन्न। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने तीन एशियाई देशों की यात्रा पूरी कर ली है। गत 23 मार्च को उनकी यह यात्रा शुरू हुई थी। इस यात्रा का मुख्य उद्देश्य एशियाई देशों के बीच द्विपक्षीय रिश्तों को प्रगाढ़ करना और क्षेत्रीय मुद्दों के समाधान के लिए वार्ता की मेज तैयार करना था। मार्च के 27 से 28 को अपने दो दिवसीय दौरे के दौरान विदेश मंत्री ने मलेशिया के प्रधानमंत्री अनवर बिन इब्राहिम के साथ शिष्टाचार भेंट की और प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की तरफ से उन्हें बधाई भी दी। उन्होंने प्रधानमंत्री इब्राहिम की भारत और मलेशिया के बीच रिश्तों को प्रगाढ़ करने और रणनीतिक साझेदारी को मजबूत करने की दिशा में भूमिका की सराहना की। अपने दौरे के दौरान जयशंकर ने विदेश मंत्री उतामा हाजी मोहम्मद बिन हाजी हसन से भी मुलाकात की। दोनों नेताओं ने कई द्विपक्षीय मुद्दों पर विस्तारपूर्वक चर्चा की, जिसमें राजनीति, व्यापार, अर्थव्यवस्था, रक्षा, संस्कृति और शिक्षा शामिल है। बीएनटी की खास पेशकश।